बिध्यानजली पोर्टल पर वोलेंटियर का पंजन कैसे करें इस वीडियो के माध्यम से समझें सबसे पहले हम Google Chrome पे क्लिक करेंगे और यहां सर्च बार में बिध्यानजली पोर्टल जैसा कि मैंने इसमें टाइप कर रखा है www.vidhyanjali.education.government.in क्लिक करेंगे इसको क्लिक करते से ही कुछ इस तरह का इंटरफेस हमें नजर आएगा यहां पर अलग-अलग तरह के आइकोन हमें दिखाई दे रहे हैं इसमें हमें स्कूल रजिस्टेशन और वोलेंटियर रजिस्टेशन और लॉग-इन तीनों दिखाई दे रहा है लेकिन हमें अगर स्कूल का रजिस्टेशन करना है तो इस पर क्लिक करेंगे और volunteer का registration करना है तो volunteer registration पर क्लिक करेंगे volunteer registration करने के लिए कुछ इस तरह का interface हमारे सामने आएगा इसमें सबसे पहले full name हम देखेंगे individual volunteer from India या volunteer from NRI या PIO या NGO तो आप जिससे भी belong करते हैं जिसे मैं इंडिया से belong करती हूं तो मैं इंडिया वाले पर क्लिक करूंगी यदि आप NRI हैं तो आप इधर क्लिक करेंगे यदि आप NGO से belong करते हैं तो आप इस पर करेंगे तो normal यदि हम volunteer हैं तो हम individual volunteer पर क्लिक करेंगे और यहाँ अपना full name डालेंगी जो भी आपका full name होगा इस तरह से हम अपना full name यहाँ पर लिखेंगे then email id जो भी आपकी email id है यहाँ पर आप अपनी email id डालेंगे इसके बाद state select करेंगे हम state के लिए यह हम मध्यप्रदेश के हैं तो मध्यप्रदेश क्लिक करेंगे और जिस भी state से हम belong करते हैं वह अलए state यहाँ पर क्लिक करेंगे और जिस भी district से हम belong करते हैं वह district हम यहाँ पर select करेंगे उसके पश्चार यहाँ पर country code इंदिया का प्लस 91 दिया हुआ है और यहाँ पर दिया हुआ है मोबाइल नमबर इसमें fill up करेंगे हम और फिर यहाँ पर हम इस बॉक्स पर क्लिक कर देंगे मोबाइल नमबर फिलिप करने के बाद में यहाँ पर get OTP वाला option जो दिखाई दे रहा है इस option पर हम क्लिक करेंगे तो आपके जो रजिस्टेट मोबाइल नमबर है उस पर OTP आ जाएगा और फिर आप यहाँ पर OTP डाल करके इस box में इंटर्यूर OTP में OTP डाल करके यहाँ रजिस्टेशन वाले icon पिट लिख करेंगे और फिर आपका रजिस्टेशन successful आजाएगा यहाँ लिखा जाएगा कि यह रजिस्टर is successfully इस तरह से आप अपना रजिस्टेशन कर पाएंगे Thank you so much अगर वीडियो आपको समझने आया है तो like और subscribe जरूर करें